नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला, सारे दस्तावेज होंगे डिजिटलाइज। Jharkhand में राज्य सरकार के विभिन्न विभागों व कार्यालयों के सारे दस्तावेज, पत्र व फाइल डिजिटलाइज होंगे। पूर्व के सभी दस्तावेज, पत्र और फाइलों को स्कैन कर उसे डिजिटल रूप में बदलकर एक जगह जमा किया जाएगा, ताकि जरूरत पड़ने पर उनका आसानी से उपयोग किया जा सके। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर सूचना तकनीकी एवं ई गवर्नेंस विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसकी जिम्मेदारी निजी क्षेत्र की किसी एजेंसी को दी जाएगी, जिसके चयन की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। बता दें, वर्तमान में एक दो विभागों के ही दस्तावेज डिजिटल फॉर्म में रखे जा रहे हैं। वहीं उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग में फाइलों का निष्पादन भी ई फाइल माध्यम से डिजिटल रूप से किया जाता है, लेकिन जब इस विभाग से फाइल दूसरे विभागों जैसे वित्त या कार्मिक विभाग जाती है तो वहाँ फिर काम मैनुअल शुरू हो जाता है। वहाँ से आने वाली नोटिंग को उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग फिर से स्कैन कर उसे डिजिटल रूप में फाइल में शामिल करता है। मुख्यमंत्री ने हाल ही में सूचना तकनीकी एवं ई गवर्नेंस विभाग की बैठक में सभी दस्तावेजों को डिजिटलाइज करने के निर्देश दिए थे। गिरिडीह से दो साइबर क्रिमिनल गिरफ्तार, चार लाख लोगों का मोबाइल नंबर मिला। Jharkhand के गिरिडीह जिले से पुलिस ने दो शातिर साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार किया है। इन्हें बस स्टैंड से गिरफ्तार किया गया। बताया गया है कि कार में सवार होकर चार साइबर अपराधी बस स्टैंड पहुंचे थे, जहां कार में बैठकर लोगों को चूना लगा रहे थे। इसी दौरान पुलिस ने छापेमारी की और दो लोगों को कार से गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने सियाज कार, नगद के साथ साथ सात महंगे मोबाइल फोन और आधा दर्जन एटीएम कार्ड जब्त किए हैं। दो साइबर क्रिमिनल भागने में कामयाब हो गए हैं। बता दें, डीएसपी ने बताया कि गिरफ्तार साइबर अपराधियों के पास से जब्त मोबाइल फोन की जांच करने के बाद करीब बत्तीस लाख रुपए के ट्रांजैक्शन के साक्ष्य मिले हैं। इसके अलावे मोबाइल फ़ोन में करीब चार लाख लोगों के मोबाइल नंबर डॉक्यूमेंट फाइल में सेव मिले। इसमें से एक लाख फ़ोन नंबर आईटी कंपनी के कर्मचारी के हैं। वहीं बीस हज़ार से अधिक नंबर बैंक कर्मियों के हैं, जबकि करीब दस हज़ार मोबाइल नंबर दक्षिण भारत के बड़े बड़े कारोबारियों के हैं। Jharkhand में सिर्फ दो घंटे होगी आतिशबाजी। Jharkhand में दीपावली और गुरु पर्व पर सिर्फ दो घंटे लोग आतिशबाजी कर सकेंगे। प्रशासन की ओर से इस संबंध में आदेश जारी कर दिए गए हैं। इस आदेश का उल्लंघन करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसलिए किसी भी समय पटाखे फोड़ने और तेज आवाज़ वाले पटाखे फोड़ने वाले सतर्क हो जाए। आदेश में कहा गया है कि दीपावली व गुरु पर्व के दिन मात्र दो घंटे रात आठ बजे से लेकर दस बजे तक पटाखे फोड़ने की अनुमति रहेगी। वहीं छठ पूजा के दौरान सुबह छः से आठ बजे तक पटाखे फोड़ सकेंगे। इसी प्रकार क्रिसमस व नववर्ष को लेकर भी रात्रि मध्य ग्यारह बजकर पचपन मिनट से साढ़े बारह बजे तक पटाखे जलाए जा सकेंगे।
रांची यूनिवर्सिटी के पास मार्कशीट छापने का कागज नहीं। रांची विश्वविद्यालय से यूजी सेमेस्टर छः की परीक्षा पास कर चुके करीब उन्नीस हज़ार विद्यार्थियों को अब तक मार्कशीट नहीं मिला है, जबकि इनका रिजल्ट सितंबर में ही जारी हो चुका है। यह समस्या इसलिए हो रही है क्योंकि विश्वविद्यालय में मार्कशीट का कागज ही उपलब्ध नहीं है। चिंता की बात यह है कि मार्कशीट का इंतजार कर रहे इन विद्यार्थियों में कई को अपने ही विश्वविद्यालय में पीजी में दाखिला लेना है, जबकि कई विद्यार्थी दिल्ली सहित अन्य राज्यों के विश्वविद्यालय में पीजी व अन्य कोर्स में दाखिला लेना चाहते हैं। खूंटी में गेंदा फूल का तीन करोड़ का हुआ कारोबार। दीपावली पर घर, दुकान, मकान सजाने के लिए गेंदा फूल की विशेष मांग रहती है। बता दें, राजधानी में गेंदा फूल की जरूरत को आसपास के जिलों, विशेष करके खूंटी के किसान पूरा कर रहे हैं। यहाँ किसानों ने रांची के अलावा अन्य जिलों में गेंदा फूल बेचकर करीब तीन करोड़ रुपए से अधिक का कारोबार किया है। जनजातीय बहुल खूंटी जिले में फूल उपजाने और उसे बाजार तक पहुंचाने वालों में ज़्यादातर महिलाएं ही हैं। इस काम में इस वर्ष करीब 1200 महिला किसान लगी थी। इन लोगों ने करीब 24 लाख गेंदा फूलों की लड़ी तैयार की है। थोक में 15 से 20 रुपये प्रति लड़ी के हिसाब से बेच रही है। बता दें, इस बार कई महिला किसानों ने 25 से तीस हजार रुपये तक की कमाई की। इससे कोरोना संकट के दौरान में आई तंगी को दूर करने में मदद मिली है। सूर्य ग्रहण के कारण बैद्यनाथ मंदिर के कपाट रहेंगे बंद। दीपावली के अगले दिन 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लगेगा। यह इस साल का आखिरी सूर्य ग्रहण होगा, जिसका आंशिक असर भारत में भी देखने को मिलेगा, जबकि देवघर में कुल 22 मिनट सूर्य ग्रहण रहेगा। आमतौर पर दिवाली के अगले दिन गोवर्धन पूजा मनाई जाती है, लेकिन उस दिन सूर्य ग्रहण के कारण गोवर्धन पूजा का पर्व 26 अक्टूबर और भाई दूज 27 अक्टूबर को मनाया जाएगा। इस बीच बैद्यनाथ मंदिर के तीर्थ पुरोहित प्रमोद श्रृंगेरी ने बताया कि भारत में यह सूर्यग्रहण शाम लगभग चार बजकर उनतीस मिनट से शुरू होकर शाम छः बजकर नौ मिनट पर खत्म होगा। वहीं देवघर में शाम चार बजकर छियालीस मिनट से पाँच बजकर आठ मिनट तक ग्रहण रहेगा। देवघर में कुल बाईस मिनट सूर्य ग्रहण का असर दिखेगा। बता दें कि ग्रहण का सूतक बारह घंटे पहले लग जाता है। इस दौरान अन्न का ग्रहण वंचित रहता है। Jharkhand के ऋण वसूली अधिकरण ने बाकायदारों से वसूले सौ करोड़ रुपए। ऋण वसूली अधिकरण Jharkhand में कर्ज के वर्षों पुराने मामले सुलझ रहे हैं। इस साल अगस्त तक एनपीए अकाउंट से 103 करोड़ रुपए की वसूली हुई है। इसके लिए अधिकरण के पीठासीन पदाधिकारी संजीव कुमार के नेतृत्व में वसूली अधिकारी ने अलग तरीके आजमाए हैं। इसके तहत Jharkhand की कई बड़ी कंपनियों से कर्ज वसूली के मामले आपसी समझौते से भी सुलझाए गए। वहीं यह डीआरटी Jharkhand के गठन के बाद सबसे अधिक और पूर्वी भारत में अब तक की रिकॉर्ड वसूली है।
Jharkhand में हाई राइज बिल्डिंग के फ्लैट में आशियाना ढूंढ रहे युवा। अब राजधानी की युवा आबादी सोसाइटी वाले हाई राइज अपार्टमेंट में अपना आशियाना ढूंढ रही है। बता दें, शहर में जमीन की बढ़ती कीमत और विभिन्न सुरक्षा कारणों ने युवाओं के साथ साथ लोगों को रुझान बदल कर रख दिया है। छत और आंगन वाले घर का कॉन्सेप्ट अब पुराने दिनों की बात होती जा रही है। ऐसे में हाई राइज अपार्टमेंट में फ्लैट की बढ़ती मांग ने इनके निर्माण की गति भी तेज कर दी है। राज्य गठन के बाद से राजधानी में तीन हज़ार से अधिक बहुमंजिली इमारतें खड़ी हो चुकी है। पिछले कुछ वर्षों से club house, swimming pool, gym, sport complex जैसी कई तरह की सुविधाओं से युक्त हाई राइज अपार्टमेंट प्रचलन में आ गए हैं। पूर्वी सिंहभूम उपायुक्त अनाथ सोमवारी सबर से मिली। पूर्वी सिंहभूम जिला के घाटशिला अनुमंडल स्थित दारीसाई बस्ती की विलुप्त प्राय सबर आदिम जनजाति की सोमवारी सबर की जिंदगी अपने समाज के अन्य बच्चों की ही तरह थी, अभाव में जी रही थी। लेकिन पूर्वी सिंहभूम के उपायुक्त विजया जाधव वे उसे गोद लिया और सोमवारी सबर की जिंदगी ने नई करवट ली। बता दें, दीपावली के दिन उपायुक्त ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय में जाकर सोमवारी और उसके साथ पढ़ रहे बच्चों को अपने हाथों से मिठाई खिलाई। Jharkhand में आईएएस अफसरों की संख्या 180 के पार। Jharkhand में राज्य प्रशासनिक सेवा से भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रोन्नति दिए जाने के साथ ही Jharkhand में आईएएस अधिकारियों की संख्या 180 के ऊपर हो गई। यह आंकड़ा पहली बार इस ऊंचाई पर पहुंचा है और अब राज्य सरकार के सामने चुनौती है कि इन अधिकारियों का सही इस्तेमाल कर ले। राज्य में अक्सर सीनियर पदों पर बैठने के लिए आईएएस अधिकारियों की कमी होने की बात सामने आती थी और इसके लिए प्रदेश की सरकारें केंद्र से शिकायत भी करती रही है। अब पहली बार प्राप्त संख्या में आईएएस मिलने से राज्य के लिए उम्मीदों की नई डगर खुलती दिख रही है। बता दें, तीन वर्षों का बैकलॉग क्लियर होने के साथ ही Jharkhand के 40 आईएएस मिले हैं, जिससे इनकी कुल संख्या एक सौ पचासी हो गई है। हर्ल सिंदरी के यूरिया के ट्रायल उत्पादन में देर रात अमोनिया का रिसाव। हिंदुस्तान उर्वरक रसायन लिमिटेड हर्ल के सिंदरी उर्वरक प्रोजेक्ट में यूरिया के ट्रायल उत्पादन के दौरान रविवार की रात लगभग तीन बजे प्लांट में अमोनिया गैस का रिसाव होने लगा। इससे पूरे परिसर में अफरा तफरी मच गई। बता दें, हर्ल प्रबंधन ने अमोनिया के रिसाव को देखते हुए तत्काल प्लांट को बंद कर दिया। इस संबंध में हर्ल के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट दीप्तेन राय ने सोमवार को बताया है कि उर्वरक संयंत्र में अमोनिया की लीकेज एक सामान्य घटना है। उन्होंने कहा है कि बहुत ही थोड़ी मात्रा में अमोनिया का रिसाव हुआ था।
खूंटी में अज्ञात अपराधियों ने ग्राम प्रधान सहित दो लोगों को मार डाला। Jharkhand के खूंटी जिला में दिवाली वाले दिन डबल मर्डर की घटना से सनसनी फैल गई है। अज्ञात अपराधियों ने धारदार हथियार से सोमा मुंडा और जेम्स पूर्ति नामक दो लोगों की बेरहमी से हत्या कर दी। पुलिस ने शवों का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है और छानबीन में जुट गई है। मामला खूंटी जिला के मोरहू थाना क्षेत्र अंतर्गत रुमुतकेल पंचायत के रुबुआ बिरडी गांव के पास की है। मिली जानकारी के मुताबिक अज्ञात अपराधियों ने रुमुतकेल पंचायत के प्रधान पचपन वर्षीय सोमा मुंडा और उनके दोस्त अड़तीस वर्षीय जेम्स पूर्ति की निर्मम हत्या कर दी। दीपावली पर Jharkhand के राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बधाई। Jharkhand सहित देश भर में सोमवार को रोशनी का त्यौहार दीपावली धूमधाम से मनाया जा रहा है। त्यौहार को लेकर हर तरफ खुशी और उल्लास का माहौल है। Jharkhand वासी एक दूसरे को पर्व की शुभकामनाएं दे रहे हैं। वहीं राज्यपाल रमेश बैस व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ साथ Jharkhand बीजेपी के कई नेताओं ने राज्यवासियों को दीपावली की शुभकामनाएं दी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.